मुख्यमंत्री ने मनसौर में किया मेडिकल कॉलिज का भूमी पूजन इस असर पर मुख्यमंत्री द्वारा कहा गया कि एक संसदी शेत्र में तीन मेडिकल कॉलिज बन रहे हैं ये मेडिकल कॉलिज शेत्र के लिए वर्दान साबित होगा अब इन मेडिकल कॉलिजों में श्रेष्ट डॉक्टरों की टीम द्वारा उपचार किया जाएगा Medical College को बनाने के लिए तीन अलगलग जगह पर 73,000 वर्ग मीटर से अधिक जमीन का चुएन किया गया है इसको P.I.U. विभाग की माधियम से J.P. Structure Private Limited कमपनी की द्वारा निर्मान किया जाएगा इस्तिहत्यर हजार वर्ग मीटर से अधिक जगह पर कॉलेज के साथ ही महाराना, राचपूत, छात्रवाज, भूमी पूजन महागंटे के उद्गाठन के साथ ही शिव मंदर के शिवडिंग की पूजन अर्चन के लिए उदैपूर एहमदाबाद इंदोर जैसे बड़े शहरों में नहीं जाना पड़ेगा मेडिकल कॉलेज निर्मित हो जाने से जले की जंता को बहतर स्वास्त सुविधा मिलेगी, जले मेडिकल कोलेज में ही ट्रामा सेंटर न्यूर coinspert मिलेंगे, अब आम नागरिकों को कम से कम Kharch में बहतर सुविधा मिलेगी आर्थिक गतिवीधियां बढ़ेंगी, मेडिकल कॉलेज की शुरू होने से शहर में आर्थिक गतिवीधियां टेजी से बढ़ेंगी परिवहन की सुविधा बढ़ेंगी, मेडिकल कॉलेज में उपचार के लिए लोग बाहर से आएंगे जिससे होटल रेंटल रून के साथ मेडिकल शेतर में विकास की अपार संभावनाएं बढ़ेंगी शिवनाश शुद्धी करन्ट ले समाज की भागिदारी परमावश्यक है प्रदेश आगबड़े इसके लिए जनका का सहयोग जरूरी है और पूरे प्रदेश में हब नगर और गाओं का गोरव दिवस मनाया जा रहा है मुझे प्रसंद आए कि 8 दिसंबर जिस दिन हुनों पर विजय प्राप्त की थी भारत ने उस दिन मंदसौर का गोरव दिवस मनाया जाएगा सरकार और समाज मिलके मंदसौर और कैसे आगे बढ़े इस दिसा में ना इस रेसे संकल्प लेकर आगे बढ़ेंगे मैं पस्पतिनाद भगवान के चरणों में प्रणाम करते भी यही प्राप्ता करता हूँ सब सुखी हो, सब दिरोग हो, सब का मंगल हो, सब का कर्या हो सब सानगे बढ़ें मैं रख़ें मैं जया हो, सब करता हुष वाडें